Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी माइग्रेन की दवा के बारे में। तो जब भी आपको माइग्रेन होता है तो स्पेशली क्या होता है कि आपके सिर के आधे हिस्से में जो है वो काफ़ी तेज़ दर्द होता है। कि यहाँ पे आप देखो ये जो डायग्राम है कि आधे हिस्से में आपको बहुत ही ज़्यादा जो है दर्द होता है। फिर आपकी जो विज़न है, जो दृष्टि है वो धुंधली हो जाती है और टिमटिमाती जो रोशनियाँ होती है ऐसा आपको जो है वो दिखता है। तो उसके लिए पांच सबसे बेस्ट दवाइयाँ कौन सी है उसकी स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं पांच BEST MEDICINE FOR MIGRAINE। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवा यूज़ करेंगे, उसके dose, side effect, warning, contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PharmaRocks की ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी कि जो स्पेशली मनोरंजन के लिए हमने बनाया तो उसको भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। तो माइग्रेन मतलब कि ऐसे टाइप का सिर दर्द कि जो आपके सिर के किसी भी एक साइड पे काफ़ी तेज़ दर्द होता है और जिसके कारण आप क्या फील करते हैं कि तेज़ रोशनी के सामने आपको दिक्कत आती है। फिर साउंड जो मतलब कि आपके आसपास जो कोई आवाज़ हो रही है तो वो आपको पसंद नहीं आता। सेंसिटिविटी हो जाती है लाइट और साउंड के प्रति और उसके कारण जो है वो आपका जी घबराता है और बाद में आपको उल्टी भी हो जाती है या फिर पेट में जो है वो आपको अनकंफर्टेबल जैसा फील होता है। तो पांच बेस्ट मेडिकेशन कौन सी है जो माइग्रेन के लिए यूज़ की जाए? तो सबसे पहले है Ergotamine और उसके कॉम्बिनेशन। सेकंड ऑप्शन बनता है Zerograin plus या फिर Migrasaf करके मेडिकेशन आती है। तीसरा जो है वो ऑन्डेनसेट्रॉन, चौथा Sumatriptan और पांचवा और पेन किलर्स का ऑप्शन रहता है। अब दवाइयों के बारे में तो जानेंगे, बट सबसे पहले टिप्स की कैसे आप माइग्रेन को प्रिवेंट करें। तो दिन में जो है वो पाँच से सात लीटर जितना पानी पीना चाहिए। फिर जो मोबाइल का जो यूज़ है वो आपको रिड्यूस करना चाहिए। कंप्यूटर स्क्रीन के सामने जो आपका काम लंबे समय तक होता है तो वो थोड़ा आप रिड्यूस करें। बीच बीच में थोड़ा ब्रेक ले, स्ट्रेस कम करें आपकी लाइफ में से। फिर एनजाइटी मतलब कि चिंता कम करें और एटलीस्ट आठ से नौ घंटे की प्रॉपर आप नींद लीजिए कि जिससे आप माइग्रेन को जो है प्रिवेंट कर दें। बिकॉज उसके जो रीजंस होते हैं, कोजेज होते हैं, वो ही प्रिवेंशन के स्टेप बनते हैं। क्योंकि हमें पता है कि आपकी लाइफ में स्ट्रेस ज़्यादा हो तो भी माइग्रेन हो जाता है। कंप्यूटर स्क्रीन पे लंबे समय तक काम करो, ऐसे कोई स्मेल, ऑर्डर, टेस्ट, पानी कम पीते हैं, नींद कम लेते हैं, तो अगर इसको आप ठीक करो तो ऑटोमेटिकली आपका माइग्रेन जो है वो लंबे समय तक प्रिवेंट होता है। फिर अगर माइग्रेन जैसा थोड़ा सा भी फील होता है तो आप कुछ हर्बल होम रेमेडीज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप लेमन जो है वो मिक्स करें ग्रीन टी के अंदर और वो आप पिए। फिर लेमन एंड हॉट वाटर का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। फिर एप्पल खा सकते हैं नमक डाल के। फिर जो क्लॉ होता है, जो लौंग होता है, उसको जो है वो आप उसकी स्मेल ले सकते हैं। फिर जो बजिल आते हैं, मतलब कि जो तुलसी के जो पत्ते कहते हैं और जिंजर, उसका जूस या फिर उसका मिक्सचर आप लीजिए। फिर क्लव ऑयल से मसाज कर सकते हैं या फिर एक्यूप्रेशर जैसे कुछ होम रेमेडीज़ भी अपना सकते हैं। अब समझते हैं माइग्रेन के फर्स्ट ऐसी मेडिकेशन की जो सबसे पॉपुलर है कि जिसको अर्गोट डेरिवेटिव कहा जाता है, डाईहाइड्रो Ergotamine. तो इसका इस तरह से स्प्रे आता है, तो नज़ल स्प्रे स्पेशली यूज़ किया जाता है या फिर इंजेक्शन के थ्रू मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। फिर इसी का एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन है वासोग्रेन करके, कि जिसके अंदर आप देखो तो Ergotamine प्रेजेंट है। यहाँ पे आप वासोग्रेन के ये टैबलेट्स देख रहे हैं कि जिसके अंदर कॉम्बिनेशन में आपको Ergotamine जो है वो मिल जाएगा कि सॉल्ट कंपोजिशन में कैफीन है सौ M G, ergotamine one M G है और पैरासीटामोल दो सौ पचास एम जी और प्रोक्लोरपेराजिन two point five M G. मतलब कि ऐसे सभी इंग्रेडिएंट का कॉम्बिनेशन किया है कि जो आपके माइग्रेन को ठीक भी करता है और माइग्रेन के दौरान होने वाले जो सिम्टम्स होते हैं उसको भी ठीक करता है। तो ये एक सबसे बेस्ट ऑप्शन बनता है आपके लिए माइग्रेन के लिए। फिर सेकंड ऑप्शन है कॉम्बिनेशन मेडिकेशन के, जिसके दो मार्केटेड फॉर्मुलेशन, एक Zerograin कर प्लस करके और Migrasaf करके, जिसके अंदर तीन दवाइयों का कॉम्बिनेशन है, फ्लूनारिजिन है और डोमपेरिडोन है एंड पैरासीटामोल। तो ये सिर्फ एक टैबलेट ली जाती है कि जब भी आप ऐसा माइग्रेन जैसा फील करते हैं तो सिर्फ एक टैबलेट जो है वो पेशेंट लेता है। फिर तीसरा ऑप्शन है ऑन्डेनसेट्रॉन का, कि जिसके टैबलेट्स भी आते हैं एज वेल एज उसका इंजेक्शन भी अवेलेबल होता है, जो एक फाइव हाइड्रोक्सीट्रिप्टामाइन एंटागोनिस्ट ड्रग है और ये क्या करता है कि नोजिया वॉमिटिंग भी प्रिवेंट करता है और माइग्रेन भी प्रिवेंट करता है आपका। और उसका हम जो डोज की बात करें तो चार से लेकर आठ मिलीग्राम ओरली, इंट्रावेनसली और इंट्रामस्कुलरली हर आठ घंटे में पेशेंट जो वो ले सकता है। और इस तरह से भी डोज कैलकुलेट कर सकते हैं point fifteen M G पर के जी के हिसाब से। वीडियो के बीच में आपको बता दें कि हमारे सेकंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और सपोर्ट करें हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके। चौथा ऑप्शन है हमारे पास Sumatriptan का, कि Sumatriptan जो है वो वो भी five H T receptor agonist drug है कि जो माइग्रेन को ट्रीट करती है और ये पचास से लेकर सौ मिलीग्राम जो है वो ओरली ली जाती है कि जब भी आपको माइग्रेन का प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पे आप देखो कि ये Sumatriptan सक्सीनेट के रैपिड रिलीज टैबलेट्स है सौ मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में। तो ये टैबलेट आप तुरंत खा सकते हैं कि जब भी आपको माइग्रेन जैसा फील होता है और मैक्सिमम डोज उसका रहता है और ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर हंड्रेड एम जी। तो सिर्फ वंस अ डे ये टैबलेट जो है वो वंस अ डे के दिन एक ही टैबलेट खाए जब आपको माइग्रेन का प्रॉब्लम होता है। पांचवा ऑप्शन बनता है एक पेन किलर्स का कि अगर आपको आगे की जो मेडिकेशन सूट नहीं हो रही तो पेशेंट जो है वो पेन किलर भी ले सकता है, जैसे कि उसके अंदर ये कॉम्बिनेशन होना चाहिए पैरासीटामोल, एसिक्लोफेनेक या फिर डाइक्लोफेनेक और तीसरा सेराटियोपेप्टिडेज। तो यहाँ पे आप देखो ये एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन है जिसके अंदर डाइक्लोफेनेक है, पैरासीटामोल है एंड सेराटियोपेप्टिडेज। तो एक टैबलेट जो है वो दिन में दो बार खा सकते हैं आप और इसको हाई डोज में कभी भी यूज़ ना करें। तो ये हो गई पांच बेस्ट मेडिकेशन। फिर साथों साथ जो एक केयर चाहिए कि माइग्रेन के दौरान ऐसा नहीं कि सिर्फ आप मेडिसिन खाएं, मेडिसिन के साथ साथ ज़रूरी है कि आप अलग अलग जो बाम आते हैं, जेल आते हैं, ऑइंटमेंट या फिर पेन रिलीवर्स जो होते हैं, जैसे कि ये अमृतांजन है, जंडू है, फिर टाइगर बाम आते हैं, उससे थोड़ा बहुत मसाज भी कर सकते हैं आपके सिर के अंदर के, जिससे माइग्रेन जो है वो आपका थोड़ा कम हो साथों साथ। फिर मेडिकेशंस के साइड इफ़ेक्ट्स देखें तो ये मेडिकेशन समझो कि आप हाई डोज में खा लो लंबे समय तक तो आपका लीवर ख़राब हो सकता है, एलर्जिक रिएक्शंस हो सकती है, डिजीनेस मतलब कि नींद आ सकती है, उबासी लेना, वीक मतलब कि थकान या आप महसूस करेंगे, फ्लशिंग जैसा फील होगा और उल्टी हो सकती है और जी घबरा सकता है। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की बात करें तो अगर किसी को हार्ट रिलेटेड बीमारी है तो ये दवाइयाँ प्रिकॉशंस के साथ यूज़ करनी चाहिए या फिर अवॉइड करनी चाहिए। आर्टरीज में प्रॉब्लम है, ब्लड वेसल ब्लॉक है, पेप्टिक अल्सर है, आपको आपको इन्फ्लेमेटरी बाउल डिसीज़ या फिर आईबीएस का प्रॉब्लम है, लीवर ख़राब है, किडनी ख़राब है या फिर आप जो है वो प्रेग्नेंट है तो प्रेगनेंसी के दौरान सिर्फ सिर्फ आपको पैरासीटामोल लेनी चाहिए और बच्चों के लिए ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। तो ये हो गए उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस। तो मेडिसिन कोर्स में ऐसे ही सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning, contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तो व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे कोर्स ज्वाइनिंग के लिए और TEST SERIES के लिए डाउनलोड करें हमारा ऐप, एज वेल एज जो कोर्स आपको एक्सेस करना है उसके लिए भी हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। Good luck and all the best.